Welcome to Exam Quiz Tak. आज के इस वीडियो में हम लोग PGDCA 1st semester का PC Packages का प्रीवियस ईयर पेपर को देखेंगे, जो कि एग्ज़ाम हुआ था दिसंबर 2022 जनवरी 2023 में एग्ज़ाम कराया गया था PGDCA का। वहीं एक प्रीवियस पेपर को लेकर आया हूं, जो कि PC Packages का ये पेपर है। चलिए हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले ये देख लेते हैं कि PC Packages का पेपर कितने नंबर का थ्योरी होता है। तो थ्योरी पेपर होता है 50 नंबर का, 50 नंबर का। 50 में आपको पास होने के लिए मिनिमम यहाँ पे आपकी आवश्यकता होती है 20 नंबर। पास होने के लिए आपको 20 नंबर की ज़रूरत है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं, कुछ निर्देश दिया गया है। निर्देश में है प्रश्न पत्र 5 इकाइयों में विभाजित किया गया है। ओके, जिसमें यहाँ पे सेकेंड नंबर पे है प्रत्येक इकाई में एक प्रश्न का उत्तर देना है, मतलब कि आपको 5 यूनिट दिया रहेगा, जिसमें कि प्रत्येक यूनिट से में 2 क्वेश्चन रहेगा, मतलब टोटल आपका 10 क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से प्रत्येक इकाई में एक प्रश्न करना है, मतलब कि आपको प्रत्येक यूनिट से एक एक क्वेश्चन करना है, मतलब 5 यूनिट रहेगा तो 5 आपको क्वेश्चन करना है एग्जाम में। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे थर्ड नंबर है सभी प्रश्नों के लिए समान अंक दिए गए, मतलब प्रत्येक यूनिट का जो भी नंबर रहेगा समान रहेगा। ओके, यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पे यूनिट 1 में पूछा गया था, देखिए यहाँ पे दिया गया है फर्स्ट क्वेश्चन में निम्न पर संक्षिप्त नोट लिखें। ओके, किसके बारे में? Word पैड के बारे में, M S paint, note pad, notepad, इसके बाद रिसाइकिल बिन के बारे में आपको लिखना है। इसके बाद और कर कर यहाँ पे सेकेंड क्वेश्चन दिया है, अथवा कर कर सेकेंड नंबर पर दिया है आपको। इसके बाद जो कि यूनिट नंबर सेकेंड है, यूनिट सेकेंड में आप देखिए थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन दिया गया है, दोनों में से एक आपको क्वेश्चन करना है। तो देखिए यहाँ पे यूनिट थर्ड में पूछा गया था एम एस Word डॉक्यूमेंट की प्रिंटिंग और हीडर एंड फुटर को समझाइए। एम एस Word डॉक्यूमेंट की प्रिंटिंग के बारे में बताना है और हीडर एंड फुटर को समझाना है। और फोर्थ में क्या था, फोर्थ में आपका एक क्वेश्चन था, एक Word डॉक्यूमेंट को हम कैसे फॉर्मेट कर सकते हैं समझाइए, मतलब कि एम एस Word के बारे में आपको फॉर्मेट के बारे में बताना है। ओके, नेक्स्ट था जो कि यूनिट थर्ड में दिया गया था, यूनिट थर्ड में 5 क्वेश्चन नंबर था, मेल मर्ज क्या है, यह एक ऑफिस में कैसे उपयोगी है। मेल मर्ज क्या है, ये ऑफिस में कैसे उपयोग किया जाता है।
ओके, इसके बाद अथवा कर कर है, सिक्स नंबर क्वेश्चन है। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं, इसमें भी शॉर्ट में आपको टिप्पणी लिखना है। ओके, ऑटो टेक्स्ट के बारे में, फाइंड एंड रिप्लेस के बारे में, वाटर मार्क्स के बारे में, क्लिप आर्ट के बारे में आपको डिटेल से लिखना है। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है यूनिट फोर, जो कि यूनिट फोर में दो क्वेश्चन पूछा गया है, दोनों में से आपको ये करना है। एम एस Excel में उपयोग किए जाने वाला डाटा टाइप्स क्या है, इसके उपयोग सहित किन्हीं पांच फार्मूला की चर्चा करिए। एम एस Excel में उपयोग किए जाने वाला डेटा टाइप्स क्या है और पांच फार्मूला को चर्चा करने के लिए यहाँ पे एक्सप्लेन करने के लिए बत-, बोला गया है। नेक्स्ट है जो कि आठवां क्वेश्चन नंबर है, इस पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। ओके, तो यहाँ पे कॉलम है, कॉलम फ्रेज के बारे में लिखना है, स्प्लिटिंग मर्जिंग के बारे में आपको लिखना है, यहाँ पे हेडिंग रो एंड कॉलम के बारे में आपको लिखना है। तो यूनिट फाइव में प्रेजेंटेशन में हम वीडियो और ध्वनि कैसे जोड़ सकते हैं, चरणों की व्याख्या करें। ये नाइन क्वेश्चन है। और नेक्स्ट है टेन क्वेश्चन, आउटलुक एक्सप्रेस और इसके दोनों में से आपको ये क्वेश्चन को करना है। ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। अगर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चाहते हैं PC Packages का तो इसी वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट करके बताइए। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.